BJP के वरिष्ठ नेता Harnath Singh Yadav जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आज प्रधानमंत्री बुंदेलखंड के एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करने जा रहे हैं। एक बड़ी योजना है बुंदेलखंड के लिए, पहला बड़ा प्रोजेक्ट विकास के रूप में।
देखिए, विगत आठ वर्षों में आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने और छह वर्षों में आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी ने UTTAR PRADESH का चित्र, चरित्र, चाल, चेहरा पूरी तरीके से बदल दिया है। आम नागरिक ये महसूस करता है, गांव, गरीब, किसान, मजदूर से लेकर के चाहे शिक्षक होंगे, चाहे कर्मचारी होंगे, सभी समाज के वर्ग ये महसूस कर रहे हैं कि UTTAR PRADESH में बदलाव की लहर चल रही है। और ये जो संपर्क मार्ग है, चाहे वो राष्ट्रीय राजमार्ग हो, चाहे एक्सप्रेसवे हाईवे हो, चाहे छोटे हैं, यह तो एक तरीके से जैसे शरीर में नाड़ी तंत्र की महत्ता होती है, <clears throat> उसी तरीके से नाड़ी तंत्र की तरीके से इसका महत्व है। और UTTAR PRADESH एक नई दिशा की ओर बढ़ रहा है, उत्तम प्रदेश की ओर बढ़ रहा है, ऐसा स्पष्ट तौर से दिखाई दे रहा है।
लेकिन सर, विपक्ष ये आरोप लगा रहा है कि सिर्फ एक्सप्रेसवे बनाने से कुछ नहीं होगा, बुंदेलखंड की जो समस्याएं हैं वो बिल्कुल अलग हैं। दूसरे अगर क्षेत्रों की बात की जाए तो वहाँ पे पानी की समस्या है, बेरोजगारी की समस्या है, पलायन जो है बहुत ज़्यादा हो रहा है बुंदेलखंड को में से, उसके लिए सरकार को कुछ ठोस कदम उठाना चाहिए।
कौन सा विपक्ष है आखिर UTTAR PRADESH के अंदर? सुश्री मायावती जी हैं, श्री अखिलेश यादव जी हैं, जिन्होंने पूरे प्रदेश के सरकारी धन को पूरी तरीके से लूटा, सरकारी धन का दुरुपयोग किया, <clears throat> तीन तीन चार चार बार मुख्यमंत्री रहे। उस समय उन्हें बुंदेलखंड की कभी याद नहीं आई। भारतीय जनता पार्टी पूरे प्रदेश का चहुमुखी विकास करने की दृष्टि से प्रयास प्रयासरत है। चाहे स्वास्थ्य की समस्या हो, चाहे जल की समस्या हो, चाहे किसान की समस्या हो, चाहे मजदूर की समस्या हो, सभी समस्याओं का निदान समग्र रूप से भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है। और UTTAR PRADESH तो एक उत्तम प्रदेश बनने की राह पर चल पड़ा है, जिसके परिणाम लोग आज भी दिखाई दे रहे हैं और आगे भी दिखाई देंगे।
संसद का सत्र शुरू होने जा रहा है, विपक्ष जो है लामबंद हो रहा है एक साथ, और चाहे वो अग्निवीर का मामला हो या फिर महंगाई का मामला हो, जिस तरह से डॉलर बढ़ रहा है उसको लेकर विपक्ष सरकार को घेरने की कोशिश कर रहा है।
ऐसा है कि विपक्ष के पास कोई देश के बारे में, समाज के बारे में और देश के सामने अनेक प्रकार के जो संकट हैं, विपक्ष के पास कोई भी स्पष्ट चिंतन नहीं है। और इतना घटिया, नासमझ, चिंतनहीन विपक्ष हिंदुस्तान के अंदर है, दुनिया में शायद ही किसी देश के अंदर होगा। मुद्दों की राजनीति नहीं करते। अब उनको आपत्ति है कि शेर कैसा होना चाहिए, अरे छोटी छोटी ऐसी चीजें। अच्छा, और विपक्ष जो है ये वास्तव में ही सकारात्मक उसका दृष्टिकोण है, तो आए सरकार जो है वो मुद्दे उठाए, सरकार चर्चा करने के लिए तैयार है, लेकिन हंगामा करना, हल्ला गुल्ला करना, अभद्र व्यवहार करना, ये तो संसद की मर्यादा कोई नहीं, पूरे देश की मर्यादा को खंडित कर रहे हैं। इसलिए विपक्ष को जो है, ये विपक्ष चाहता है तो मुद्दों पर आए, मुद्दों पर चिंतन करे, सरकार हर, हर मुद्दे का जवाब देने के लिए तैयार है।
सर, जिस तरह से कुछ शब्दों को असंसदीय करार दिया गया है बीते दिनों, उसको लेकर भी विपक्ष जो है बहुत ज़्यादा हमलावर है और कह रहा है कि सरकार उन शब्दों से डरती है। आखिर ऐसा क्या डर है कि शब्दों के ऊपर रोक लगा रही है? वो शब्द जो है कानूनी शब्द है, उनका इस्तेमाल अगर संसद में नहीं होगा तो कहाँ होगा?
कानूनी शब्दों पर, वैध शब्दों पर किसी प्रकार का कोई रोक नहीं है और विपक्ष ये आधारहीन, निराधार पूरी तरीके से इस प्रकार का आरोप लगा रहा है। भारत लोकतंत्र में सबको अपनी बात कहने की छूट है, लेकिन शालीनता के साथ, मर्यादा के साथ, मान मर्यादाओं का ख्याल रखते हुए करना चाहिए। लेकिन विपक्ष जिस प्रकार से पिछले छः सात वर्षों से और संसद के अंदर एक बहुत ही अभद्र व्यवहार जो कर रहा है, जिससे देश का सिर नीचा हो रहा है, देश की बदनामी हो रही है, विपक्ष को उन सब चीज़ों पर भी विचार करना चाहिए। और शालीनता, मान मर्यादा, ये व्यक्ति का, समाज का और देश का एक आभूषण होता है, उसका ख्याल करना चाहिए।
सर, पाकिस्तान के एक पत्रकार ने गंभीर आरोप लगाए हैं भारत के उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी के ऊपर और कहा है कि उन्होंने उन्हें पांच बार बुलाया, उनसे मुलाकातें हुई, कुछ गोपनीय जानकारी उन्होंने भारत में हासिल की और वो फिर आईएसआई को दिया है। इसके ऊपर हामिद अंसारी कह रहे हैं कि उन्होंने किसी भी प्रोग्राम में किसी पाकिस्तानी पत्रकार को नहीं बुलाया, न ही उनसे मुलाकात की है। आप कैसे देखते हैं इस पूरे प्रकरण को?
देखिए, हामिद अंसारी साहब क्या कहते हैं ये विषय तो अलग है। उसके उनके तो बाकायदा उस पत्रकार के साथ में बैठे हुए फोटो भारतीय जनता पार्टी ने दिखाए हैं, उन फोटो को कैसे न, न कर सकते हैं। <clears throat> और जो वो पत्रकार तो स्पष्ट तौर से कर रहा है, जो आईएसआई का आईएसआई का एजेंट है, उसने स्पष्ट कहा है कि मुझे पांच बार बुलाया, पांच बार वार्ता किया, एक बार मैं समय से नहीं पहुंचा, इस पर मुझसे नाराज हुए। <clears throat> और दूसरी ओर वो हामिद अंसारी साहब कह रहे हैं कि नहीं, हम कभी नहीं मिले, तो वो चित्र क्या, चित्र का क्या, क्या असत्य बोल रहा है। और दूसरी बात मैं चाहता हूं कि दूध का दूध पानी का पानी अपने आप हो जाएगा। उनका हामिद अंसारी साहब का लाइव डिटेक्टर टेस्ट होना चाहिए, सत्य परीक्षण पर टेस्ट होना चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और यदि वो इनकार करते हैं कि हम अपना टेस्ट नहीं कराएंगे, तो इसका मतलब कुछ न कुछ दाल में काला है। और ये वो निर्दोष है पूरी तरीके से, कहीं किसी प्रकार की कोई उनका साठगांठ नहीं है आईएसआई के साथ में, तो उन्हें अपना ये सत्य परीक्षण कराना चाहिए, सत्य परीक्षण मशीन पर आकर के।
हमसे बात करने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन राहुल के साथ अवैध समझ BHARAT SAMACHar, दिल्ली।